हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Fabric Patti और Cutwork के साथ palazzo pant का बेहद खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें अपनी Fabric Patti रेडी करनी है। तो उसके लिए मैंने अपनी सेम palazzo pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये लगभग डेढ़ इंच चौड़ी रखी है मैंने, ये देखिए। और लंबाई में हमें थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि हमें इससे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे हमें पेपर पेस्टिंग लगा लेनी है। अब हमें इसे एक तरफ से ऐसे फोल्ड करना है, दो पैर अंदर की तरफ, और दूसरी तरफ से भी दो पैर अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करना है। और फिर से इसे एक फोल्ड ऐसे करते हुए ना इस तरीके से यहाँ पे ना हमें एक किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने किनारे की सिलाई के साथ तीन चार पट्टियाँ तैयार कर ली हैं। अब हम इसे तीन तीन इंच के पीसेस कट कर लेंगे। तो ऐसे सारी पट्टियों से हमने पीसेस कट कर लिए हैं। अब हम इन पट्टियों को ना इस पेपर के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ऐसे मैंने ये एक पेपर लिया है जिस पे मैंने ये दो सीधे सीधे मार्क किए हैं, दोनों तरफ से आधे आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए। ये मार्किंग हमारी लगभग दो इंच चौड़ी है और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमारी palazzo pant की मोहरी है। अब हम ऐसे एक पट्टी लेंगे और अपनी मार्किंग के ऊपर ना इसे इस तरीके से रखेंगे, ऐसे रखेंगे और यहाँ पे ना अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। तो हम पट्टियों के बीच में लगभग एक एक पैर का गैप लेंगे। इस तरीके से एक पैर के गैप के ऊपर पट्टी को रखते हुए ना हमने सिलाई लगाते जाना है। तो ऐसे पट्टियों को रखते हुए एक तरफ तो हमने सिलाई लगा ली है। अब हमने ऐसे ही पट्टियों को सीधा रखते हुए दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने इन पट्टियों को ना दोनों तरफ से सिलाई लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को अपनी palazzo pant के साथ स्टिच करेंगे। तो ये मेरी palazzo pant है और ये इसकी मोरी वाली साइड है। पैंट को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और अपने इस पैटर्न को ना इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे हमने पट्टियों को स्टिच किया है। तो ऐसे ये वाली सिलाई हमने लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे।
तो ऐसे हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लगा ली है। अब हमने इसके नीचे Cutwork वाला पैटर्न स्टिच करना है, तो चलिए वो कट कर लेते हैं। तो Cutwork कट करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है, ये पेस्टिंग वाली बुकरम है। ये लगभग दो इंच चौड़ी ली है मैंने और लंबाई में ये उतनी है जितनी हमारी palazzo Pant की मोहरी है। और इसके ना बिल्कुल सेंटर में मैंने एक सीधा सीधा मार्क कर लिया है। तो मैं Cutwork की शेप बनाने के लिए यहाँ पे इस छोटी सी चूड़ी का यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे कड़ा या चूड़ी कुछ भी यूज़ कर सकते हो। तो चूड़ी को ना हमने इस तरीके से रखना है ताकि ये जो मार्किंग है हमारी बिल्कुल सेंटर में आए चूड़ी के। और अब हमने ना यहाँ पे बिल्कुल चूड़ी के बराबर बराबर अंदर की तरफ मार्क कर लेना है। तो ऐसे हम चूड़ी के बिल्कुल बराबर बराबर मार्क कर लेंगे अंदर की तरफ। अब हमने अगला Cutwork ऐसे ही इसके साथ रखते हुए ना चूड़ी को यहाँ पे भी ड्रॉ कर लेना है इस तरीके से। तो ऐसे ही हम चूड़ी के साथ सारा Cutwork ड्रॉ कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने Cutwork वाला पैटर्न ऐसे ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही हम अपनी मार्किंग के साथ साथ सारे Cutwork को कट कर लेंगे। तो ये देखिए Cutwork वाला पैटर्न हमने ऐसे कट कर लिया है। अब हम सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक के ऊपर इसे पेस्ट कर लेंगे। तो ऐसे Cutwork वाले पैटर्न को ना मैंने सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसे एक तरफ से फोल्ड करते हुए ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है। अब हमने ना इसके जितना ही एक और फैब्रिक कट करना है, बिल्कुल इसके जितना ही चौड़ा और इसके जितना ही लंबा। ये वाले फैब्रिक को हम नीचे ऐसे सीधा करके रखेंगे और पैटर्न वाले फैब्रिक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे इस तरीके से और यहाँ पे ना बिल्कुल Cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई लगाते जाएंगे। तो ऐसे हमने Cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है। अब हम ये ऊपर वाले एक्स्ट्रा फैब्रिक को ना यहाँ से ट्रिम कर देंगे अपने Cutwork के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो ऐसे हमने ऊपर से सारे एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम कर दिया है। अब हम इसमें ना एक एक कट भी लगा लेंगे। ये कट आपकी सिलाई तक लगे, लेकिन ये ध्यान में रहे आपकी सिलाई ना कटे। इस तरीके से हमें ये कट लगाना है।
तो ऐसे कट भी इसमें लग चुके हैं। अब हम Cutwork को पलट लेते हैं सीधी साइड की तरफ। तो एक एक करके ना हम ऐसे सारे Cutwork को पलट लेंगे। तो ऐसे हमने सारे Cutwork को पलट लिया है। अब हम इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे और ये जो ऊपर एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना, इसे भी हमने अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करते हुए ना बिल्कुल बराबर आगे और पीछे से इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। तो ये देखिए हमने Cutwork वाले पैटर्न को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब हम इसे अपनी palazzo pant के साथ स्टिच करेंगे। तो Cutwork वाले पैटर्न को ना हम इस तरीके से ऐसे खोल के रखेंगे और palazzo pant को ना इसके अंदर इस तरीके से ऐसे दबाते हुए हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई के साथ Cutwork वाले पैटर्न को अपनी palazzo pant के साथ स्टिच कर लिया है। अब हम पीछे से पेपर को निकाल देंगे। तो जहाँ पे सिलाई लगी होती है ना, वहाँ से पेपर को निकालना बहुत ही आसान होता है। ऐसे हमने सारे पेपर को पीछे से निकाल देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पीछे से पेपर को भी निकाल दिया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये डिज़ाइन। तो अब हम Cutwork के इस किनारे किनारे पे ना एक एक पर्ल पेस्ट कर देंगे फैब्रिक ग्लू के साथ। ये फैब्रिक ग्लू धोने से भी नहीं उतरती, इसलिए आप बिना टेंशन के साथ इसके साथ पर्ल पेस्ट कर सकते हो। तो पर्ल्स के साथ हमारा ये डिज़ाइन और भी खूबसूरत लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे पर्ल हमने यहाँ पे पेस्ट कर लिए हैं और ये सूख भी चुके हैं। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो इसे फिटिंग की सिलाई भी लग गई है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा ये खूबसूरत palazzo pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo pant पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.